कम से भी कम आप टार्गेट हैं समनाओ कि वो टार्गेट साथ से आठ घंटे तो आपको पढ़ाई करने को मिले ही मिले अगर जैसे आप किसी भी एक्जाम की पहले तो आप नेचर डिसाइड कर लीजे कि मुझे इस डिपार्टमेंट जॉब करनी है और मैं इस एक्जाम की ट्यारी कर रहा हूँ उसके हिसाब से आप किसी टॉपर को देखो कि उसने कितने समय में ये पढ़ाई करके एक्जाम निकाला था सबोज उसने 6 मेने में निकाला तो आप है तो आप जो है टॉपर तो मतलब हो टॉपर है अच्छी बात है आप एक एवरेज अगर स्टुडेंट भी हो तो आप कहो कि मैं 8 मेने में लगा दूँगा 8 मेने में पेपर निकालूँगा तो टारगेट इस तरीके से डेली का बन सबसे आदे मौक टेस लगाता है सबसे जल्दी जल्दी उधेड़ो चाहा उपर से हलकाई उधेड़ो कोई फरक नहीं पड़ता है फाइनल गो में सेलेक्शन उसी का होगा जिसने जितने जादे मौक टेस लगाए थे तो बोलेगा 100 डिड़ उसो आप कहो कि हैं मैं तो कभी जीवन में दस भी नहीं लगाया तो उसका फरक पड़ता है वो डेली कुजिस लगाते हैं डिफरेंट डिफरेंट टैपस हो उस पर कुजिस आते हैं आप उन कुज को दीजे आप मौक टेस लगाए सिलिबस कम्पलीट करने के बाद तभी आपको जो है सफलता मिल पाईगी दूसरा अपने फ्रेंट का एक बढ़या सा सरकल बनाओ फ्रेंट ग्रूप स्टेडी से रिलेटिड होना बहुत जरूरी है आपको उनके साथ बैठके मतलब मस्ती भी करने हैं उनके साथ गोलगपे भी खाना है और एक घंटा बैठके टाइम खराब भी करना है लेकिन एक आपका अच्छा तीन-चार दोस्तों का इस्टडी अगेडमिक गुरूप उनसे कंटीनिवस बफरिंग हो रहे हैं उनसे कंटीनिवस आपका डिसकर्शन होना चाहिए कि मेरी तयारी स्पेस से चल लिए तो तुमारी तयारी की स्पेस पे चल रही है ठीक है दोस्त यूटू मनाओ कि आप उसको ना खुल के देखो ठीक है मेरे प्यारे भाई अगर आपकी कोई समस्या हो तो मुझसे पूछ सकते हैं एक बाद कमंट दिखा मुझे बच्चों के इस सिड़े करती हूं छोड़ो है मेंगे कोचिंग के चकर और जब आपको मिले ओनलाइन क्लासेज, लाइफ क्लासेज, इंपोर्टेंट नोट्स, डाउट क्लासेज, क्विज, 50 प्लस कॉंपटिशन एक्जाम की त्यारी एक ही आप पे वो भी घर बैठे बैठे तो सरकारी नौकरी पक्की ही समझो न, अभी डाउनलोज करें, करियर विल आप